नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे fitting shop या मशीन शॉप में इस्तेमाल होने वाले precise measurement tool vernier caliper के द्वारा रीडिंग किस प्रकार से ली जाती है। सबसे पहले बात करते हैं जो vernier caliper है, इस पे अगर हमें फाइनल रीडिंग निकालनी है, मतलब कि जो टोटल रीडिंग क्या होगी, उसके लिए हमें दो रीडिंग चाहिए। पहली रीडिंग हमें मेन स्केल से मिलेगी और उस रीडिंग को हम ऐड कर देंगे सेकंड रीडिंग के साथ जो हमें वर्नियर स्केल से मिलेगी। तो यहाँ इस डायग्राम में अगर आप देखते हैं तो हमारे पास जो भी वर्क पीस के तौर पर जो हमने लिया है वो एक स्फीयर है। तो इस स्फीयर का डायमीटर हमें निकालना है। स्फीयर को हमने जो हमारे पास जो एक्सटर्नल जा है उनके बीच में इसको होल्ड किया है और यहाँ पर ये इसका मेन स्केल है, जो मीट्रिक स्केल है जो नीचे की तरफ है, जो सेंटीमीटर में होता है और एक सेंटीमीटर में 10 मिलीमीटर होते हैं। तो मेन स्केल की जो स्मॉलेस्ट डिवीज़न है वो एक मिलीमीटर की होती है। और उसके बाद यहाँ पर ये वर्नियर स्केल है, तो वर्नियर स्केल को हम इस वर्क पीस के पास लेकर आए और उसके बाद इस लॉक नट से हमने पोजीशन को लॉक कर दिया। अब हम इस पर्टिकुलर पोर्शन को एनलार्ज कर कर देखते हैं कि हमारी जो रीडिंग है वो क्या होगी। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, पहली रीडिंग हमें चाहिए जो मेन स्केल से मिलेगी। ये ऊपर की तरफ हमारा ये मेन स्केल है जो बीम के ऊपर बना होता है, तो इसको हम रीड करेंगे। इसको रीड करने का तरीका ये है कि जो वर्नियर स्केल का जीरो डिवीजन होता है उससे जो लास्ट जो डिवीजन है मेन स्केल की उसे हमें नोट करना है। तो यहाँ पर अगर हम देखें एक सेंटीमीटर, एक दशमलव एक सेंटीमीटर, एक दशमलव दो सेंटीमीटर और एक दशमलव तीन सेंटीमीटर, तो 1.3 सेंटीमीटर हमारी मेन स्केल से पहली रीडिंग होगी, क्योंकि यह इस जीरो से बिल्कुल लास्ट वाली रीडिंग है। तो पहली जो रीडिंग हमारे पास आई मेन स्केल से वो एक दशमलव तीन सेंटीमीटर है। जैसा हमें पता है एक सेंटीमीटर दस मिलीमीटर के बराबर होता है, तो इसको हम लिख सकते हैं तेरह मिलीमीटर। तो हमारी जो पहली रीडिंग मेन स्केल से आई वो है तेरह मिलीमीटर। उसके बाद हमें सेकंड रीडिंग चाहिए जो हमें वर्नियर स्केल से मिलेगी। तो वर्नियर स्केल ये हमारे पास नीचे है, तो वर्नियर स्केल पे हम देखेंगे कि इस जीरो से लेके आगे तक ऐसी कौन सी डिवीजन है जो मेन स्केल की किसी एक डिवीजन के साथ कंसाइड कर रही है, उसको हम नोट कर लेंगे और उसको मल्टीप्लाई करेंगे vernier caliper के लीस्ट काउंट के द्वारा। Vernier caliper का लीस्ट काउंट कितना है, जीरो दशमलव जीरो दो मिलीमीटर। लीस्ट काउंट किसी भी इंस्ट्रूमेंट का वो मिनिमम मेजरमेंट होता है जो हम उस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा माप सकते हैं। तो सेकंड रीडिंग वर्नियर स्केल से हमारी क्या होगी, तो अब यहाँ पर अगर हम देखें जीरो से लेके यहाँ तक ये वाला जो डिवीजन है ये आपस में कंसाइड कर रहा है, तो ये हमारी क्यों कौन सी डिवीजन है वर्नियर स्केल की, ट्वेंटी फ़र्स्ट डिवीज़न। तो 21वीं जो डिवीज़न है वो मेन स्केल की डिवीज़न के साथ कंसाइड कर रही है। तो हमारे पास जो सेकंड जो रीडिंग आई वर्नियर स्केल से वो क्या होगी? तो हमने ट्वेंटी फ़र्स्ट डिवीज़न को मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो दशमलव ज़ीरो दो मिलीमीटर, यहाँ पर मिलीमीटर है। उसके बाद 21 को मल्टीप्लाई किया ज़ीरो दशमलव ज़ीरो दो मिलीमीटर के साथ, तो वर्नियर स्केल से सेकंड रीडिंग आई ज़ीरो दशमलव चार दो मिलीमीटर। तो हमारे पास टोटल रीडिंग क्या होगी? पहली रीडिंग मेन स्केल से आई, उसको ऐड करेंगे सेकंड रीडिंग जो वर्नियर स्केल से आई है। तो पहली रीडिंग मेन स्केल से कितनी थी? तेरह मिलीमीटर, उसको ऐड कर दिया ज़ीरो दशमलव चार दो मिलीमीटर के साथ, तो फाइनल रीडिंग क्या हुई? तेरह दशमलव चार दो मिलीमीटर। यही इस स्फीयर का डायामीटर है। तो इस प्रकार से वर्नियर स्केल पर रीडिंग को रीड किया जाता है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।